नमस्कार दोस्तों Holy Cow Entertainment के Documentary Series Chapter 2 में आपका दोबारा से स्वागत अगर मैं आपसे पूछूं कि Holy Cow Entertainment की सबसे पहली ग्राफिक नोवल कौन सी थी तो आपका जवाब क्या होगा रावनायन अगोरी या शैतान सिंग इन में से कोई भी नहीं Holy Cow Entertainment की सबसे पहली ग्राफिक नोवल थी वेरहाउस ये बुक आज की डेट में आफ और स्टॉक है अगर ये पहली ग्राफिक नोवल आपके पास है तो बी हैपी एंड फिल लकी बिकाउस कई सालों से इसकी कोई भी रीप्रिंट अनलाइन या ओफ्राइन मार्केट में उपलब्द नहीं है अगर आप इंडियन कॉइंबॉक्स और ग्राफिक नोवल में इंट्रस्टेड हैं और होली काउ एंटेटेंटिमेंट के बारे में जानना चाहते हैं तो आपको सोशल मीडिया प्लैट्फरम से होली काउ के कई बहुच अचित ग्राफिक नोवल्स की इंफरमेशन बड़े अराम से लिल जाएगी वेरहाउस के बारे में इंडियन कॉइंबुक कम्यूनिटी के जो पुराने रीडर्स हैं वो तो इस बारे में डेफिनिटी जानते होंगे लेकिन अगर आप इस कम्यूनिटी में नए हैं और इंडियन कॉइंबुक्स में अपना नया नया इंट्रस्ट ए रहें तो हो सकता है कि आपको वेरहाउस के बारे में ना पता हो वेरहाउस अपने आप में एक कम्प्लीट ब्लैक और ग्राफिक नोवल थी कि ये कौन है तो बताना चाहूंगा कि ये बॉलीवूड के कुछ क्लासिक्स इस ग्राफिक नोवल के अंदर की तीनों कहानियों में श्री विवे गोयल जो कि इसके का उनिवर्स का रूप ले लेगा अब चुकि ये ग्राफिक नोवल आउट-वस्टॉक है तो मैं आपको एड्वाइस करूंगा कि या तो आप किसी स्पेसिक क्लेक्टर को डूने या फिर इंक्वायर करें होलिकाव एंट्रेटेंडमिन की वेबसाइट पर इसके अलावा बरकरार है और जितनी भी नहीं कॉन्यूक्स आती है उनकी रिव्यूज उनकी लाउंचिंग उसकी न्यूज और अलग लग पोस्ट आपको फेस्बुक प्लाटफॉर्म पर ही बड़े आराम से अविलेबल हो जाएगी तो ये थी होलिकाव एंटरेटेंडमिन की सबसे पहनी ग्राफिक नौवल वेरहाउस इसके बाद इस ग्राफिक मावल के बाद श्री विवेग गोईल ने पीशे मुर कर नहीं देगा और बहुत जल्ड शुरुबात होने वाला थी एसी सीरीज की जो पिछले तेरा सालों से होलिकाव की पहचान बन चुकी है अग्राद तेरा में देगा दूरुबा फेरहाउस का शसे होईल भी पेलन ने होईल में पाराण तो पर इस नाइकर भी और यह थेसे की पेलेगिना थी और नहीं अगया थे हैं आपको अपने आप में काफी अन्ट पहली मुलाकार थी बादे बादार गयाल हुआफ का निय तरीकी का आट्वर्प मिलेगा, खास्ता उसे 10 साल पहली की जो कॉइम बुक्स आती थी, या कहिए कि इस तरीकी की काउंटेंट की शुरुवात हुई थी, Holy Cow Entertainment से, Holy Cow Entertainment एक बार दोबारा कहना चाहूँगा कि उन कुछ publications में से है, जिसने ना केवल एक दशक को पार किया है, बलकि consistently अपनी comic books और graphic novels को market में उपलब्द कराया है, यही वज़ा है कि पुराने readers के साथ में नवी generation के young readers का भी ध्यान, Holy Cow Entertainment ने अपने अलगलग characters, storylines से खीचा है, और यह बात तो आपको इस series के आगे आने वाले video documentaries में पता चले गी ही कि किस तरीके से श्री विवे गोया उनकी पूरे team ने the team of writers and artists उनने किस तरीके से इस पूरे mega universe को develop किया है, आज की date में अपने आप में a well-established universe है, अगर आप इसकी किसी एक sequel को ठालेंगे और उसको पढ़ना शुरू करें और आप यह निशकर्ष निकालना चाहें कि कहानी क्या है, तो अपने आप में आपको थोड़ी complication हो सकती है जनाब यह नई कमेबुक नहीं है, करीब 13 साल, 13-14 साल हो चुके हैं Holy Cow Entertainment को हमारे भारती कमेबुक कम्यूनिटी में अभी रिसेंटल ही अनाउंस किगे थी Holy Cow Entertainment की next launch, Dhek, जिसको लिका है Vijendra Mohanti ने, जो की Ravarayan के writer है after a very long gap, Vijendra Mohanti as a writer वापस आ रहे हैं Holy Cow Entertainment creative team में और Dhek उनकी नई प्रस्तोती है So this was the video guys, thank you so very much for watching this video, like it, subscribe to the channel, share the video with others, जहां से भी हो सके, कोशिश कीजिए कि वेरहाउस आपके भी collection में आ सके, thank you so very much, goodbye and God bless you